नमस्कार, Nidhi Garg Kalakriti में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बनाएँगे सैंडविच। जी हाँ, सैंडविच, लेकिन एक नए अंदाज में, Coleslaw sandwich. ये बहुत ही टेस्टी है, ये टिफ़िन के लिए बहुत अच्छा है। एज ए स्नैक आप इसको खा सकते हैं और इसको कामकाजी महिलाओं के लिए तो ये एक बून है। रेसिपी को ध्यान से देखिए, मैं बीच में आपको इसके वेरिएशंस भी दूंगी। तो इसके लिए चाहिए हमें ब्रेड। मैं यहाँ पे वाइट ब्रेड ले रही हूँ। आप यहाँ पर brown bread, garlic bread, sourdough bread, कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ सब्जियाँ चॉप्ड हैं। मेरे पास कैबेज है, कैप्सिकम है, अनियन है। आप इसमें बेल पेपर्स काट सकते हैं, कॉर्न ले सकते हैं, गाजर काट सकते हैं, या गाजर को काटने के बजाय ग्रेट कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बोल लीजिए। बोल में सबसे पहले मैंने कैबेज डाला है। अब इसमें मैं शिमला मिर्च डाल रही हूँ, कैप्सिकम, ये चॉप्ड अनियन है, चॉप्ड अनियन डालिए। इसमें मैं टमाटर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि बहुत सॉगी हो जाएगा। थोड़ी सी रेड चिली पाउडर, सॉल्ट। आप रेड चिली की जगह ब्लैक चिली पाउडर यानी कि पेपरकॉर्न्स पाउडर भी डाल सकते हैं, काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैं इसको ट्विस्ट देने के लिए ऑरिगेनो डाल रही हूँ। थोड़े से चिली फ्लेक्स डालेंगे, क्योंकि हम बच्चों के लिए तैयार कर रहे हैं इसलिए ये वेरिएशंस हैं इसके अंदर। अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच टमाटो केचप डालेंगे। अगर आप इसमें थोड़ी मात्रा में कम टमाटो केचप अंदर ही मिक्स कर देते हैं तो आपको अलग से केचप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें आप थोड़ा सा मेयोनीज़ का इस्तेमाल करेंगे। आप मेयोनीज़ की जगह इसमें हंग कर्ड यानी कि गाढ़ा दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं, घर की मलाई का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ध्यान रहे मलाई मिलाते हुए वह फ्रिज की ठंडी मलाई होनी चाहिए। मैं यहाँ पे मेयोनीज़ डाल रही हूँ। अब इस मिक्स सामान को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आपकी फिलिंग रेडी है। आप इसमें बॉइल्ड मटर डाल सकते हैं, कॉर्न को हल्का सा बॉयल नहीं तो कच्चा कॉर्न भी डाल सकते हैं। अब ब्रेड स्लाइस लीजिए, उसको हल्का सा ऑयल कीजिए, घी लगाइए या मेल्टेड बटर लगाइए। मैं यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अवॉइड भी कर सकते हैं। दोनों साइड्स को मैंने घी कर दिया है। अब इसमें मैं ये अच्छी मात्रा में इस मिक्सचर को रखूँगी।
इस बहाने बच्चे सारी सब्ज़ियाँ भी खा लेते हैं, उनकी भी पसंद हो जाती है और आपकी भी पसंद हो जाती है। अब इसमें मैं ऊपर से श्रेडेड चीज़ डाल रही हूँ। आप श्रेडेड चीज़ की जगह चीज़ स्लाइस का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो कृपया करके चीज़ मत खाइएगा। दूसरा ब्रेड का स्लाइस रखिए और इसे टोस्टर में, ग्रिलर में अच्छे से सेक लीजिए। देखिए दोनों तरफ़ से क्रिस्पी तैयार हो गए हैं। इसे आप किसी भी सॉस के साथ सर्व कीजिए। मैं यहाँ ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। आपका क्रिस्पी Coleslaw sandwich तैयार है। यही मिश्रण आप कुलचे के अंदर भर के स्टफ्ड कुलचा बना सकते हैं। तो बहुत सारे वेरिएशंस आपके पास तैयार हैं। जुड़े रहिए Nidhi Garg Kalakriti से। धन्यवाद।